नमस्कार दोस्तों, स्वागते आप सभी लोगों का एक बार फिर से दोस्तों 14 फेबररी दिन बुद्वार बसंत पंचमी मालक्ष्मी के आशिरवाद से इस दिन यानी बसंत पंचमी के दिन बना दिव्य और दुरलब महाशुब सैयोग महालक्ष्मी योग, अमरित सिधी योग, सरवार्थ सिधी योग, बारा राशियों में से छे राशियां होंगी माला माल जी हाँ दोस्तों आपको बता दे, मालक्ष्मी के आशिरवाद से 14 फेबररी दिन बुद्वार को बन रहे सरवार्थ सिथी योग, अम्रित सिथी योग और महालक्ष्मी योग में 12 राश्यों में से 6 राशीवालों की किस्मत चमकने वाली है स्वयम धन की देवी मालक्ष्मी इस दिन यानि बसंत पंचमी के दिन इन 6 राशीवालों के घर पधार रही है जिसे इन छे राशी वालों के जीवन में आने वाली है मालक्षमी के आशिर्वात से अपार खुशियां ही खुशियां जिसे अब इन छे राशी वालों का जीवन बदल जाएगा ये खुश नसीब छे भागेशाली राशियां कौन-कौन सी है जो की 14 फेवररी दिन बुद्धवार को बसंत पंची में के दिन धन से माला माल होने वाली है इन 6 राशी वालों को अब माला माल होने से स्वयम विधाता भी नहीं रोक सकते इस वीडियो में हम आपको उनी 6 खुशनसीब और भागिशाली राशीों के बारे में बताने वाले हैं इसलिए आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें बिल्कुल भी इस वीडियो को आप मिस ना करें क्योंकि ये वीडियो इन 6 राशी वालों के लिए बहुती महत्वपूर्ण रहने वाला है वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कमेंट बॉक्स में जै मालक्ष्मी जरूर लिखें और वीडियो को लाइक और शेर जरूर करें जिसे मालक्ष्मी का आशीरवाद आपको सीधे प्राप्त हो दोस्तों आपको बता दे प्रतिवर्ष माग मा की शुकलपक्ष की पंजमी तिथी को वसंत पंजमी का पर्व मनाया जाता है हिंदू पंजमी के अनुसार इस बार वसंत पंजमी 14 फेबरी दिन बुद्धवार को है इस बार वसंत पंजमी पर कहीं शुब योग बन रहे हैं इन योग और शुब मौर्द के साथ आपको बता दे मां शार्दे के भी आपको पूजा बहुत ही फलदाई साबित होगी इस दिन भगतों पर मां सरस्वती की कृपा रहती है वो कला, साहित्य, संगीत और शिक्षा के शेत्र में अपार सफलता प्राप्त कराती है जोत्र शास्टर के अनुसार आपको बता दे इस बार वसंत पंच्वी पर बहुत शुब सयोग बन रहे हैं जिसे कि मां सरस्वती तो आपके उपर प्रसन ही है साथी सा दन की देवी मां लक्षमी भी आपके उपर बहुत प्रसन रहने वाली है आपको बता दे सर्वप्रतम तो आप उन शे राश्यों को जानने से पहले मां सरस्वती को प्रसन करने के लिए कुछ उपाय आपको बताते हैं फिर हम शे राश्यों के बारे में संबुरन चर्चा करेंगे दोस्तों आपको बता दें इस दिन आप मा सरस्वती की विधी विधान से पूजा करें और बसंत पंचमी के दिन आप मा लक्षमी को और मा सरस्वती को आप बेसन के लड़ू का भोग अविश्य लगाएं क्योंकि मिठाई जो होती है वो भावना का प्रतीक मानी जाती है इसलिए बेसन के लड़ू चड़ाने से मा जल्दी प्रसन हो जाती है मा शार्था और मालक्षमी दोनों को बेसन के लड़ू का भोग लगाएं और इसके साथ यदि आप पीले मीठे चावल यानि वसंत पंचम के दिन मा को भोग लगाते हैं मा अति प्रसन हो जाती है इसलिए मीठे चावल का भोग आप अविश्य लगाएं दोस्तों आब बताते हैं कि माता लक्षमी और माता सरस्वती किन छे राशियों पर अपनी कृपा बरसाने वाली हैं ये छे राशियां जो माला माल होने वाली इन्हें अब कोई नहीं रोक सकता क्योंकि इस दिन यानी वसंत पंचमी के दिन सरवार्त सिध्धी योग, अमरित सिध्धी योग और महालक्ष्मी योग का निर्मान भी हो रहा है जिससे ये छे राशी वाले माला माल होंगे, करोडपती होंगे तो दोस्तों इन्छे भागेशाली राश्यों में से पहली राशी दोस्तों हैं सिंग राशी, दोस्तों सिंग राशी वालों को बता दें बसंत पंचमी के दिन धन की देवी मालक्ष्मी आपके उपर बहुत महरबान होने वाली है, आपको बता दें इस राशी वालों के लिए ये समय बहुती अच्छा रहेगा बसंत पंच्पी के दिन धनलाब के अवसर प्राप्त होंगे साथी साथ दामपत्य जीवन, निजी जीवन, सारवजनिक जीवन तथा व्यापार में सुधार होगा अकस्मक धनलाब के योग हैं इस दिन ग्रहस जीवन में सुख शान्ती रहेगी डेकोरेशन, गार्मेंट जगत, आभूशन, सौंग, प्रशासन, कम्यूनिकेशन, आधारित कामकाज से जुड़े लोगों को अपार सफलता मिलेगी इस दिन यूँ कहें कि बड़ी-बड़ी खुशकबरी प्राप्त होगी सिंग राशी वालों बसंत पंचमी का दिन आपके लिए अत्यंत लाब प्रद साबित होगा आप मकान या फिर वाहन भी खारीद सकते हैं प्रॉपर्टी के लिए भी समय अच्छा रहेगा आपके लिए चारों तरफ से धनलाब प्राप्ती होगी दोस्तों दूसरी खुशनसीब और भागेशाली राशी है मेश राशी मेश राशी वालों को बता दे बसंत पंचमी के दिन धन की देवी मालश्मी की अपार कृपाजिश्ची आपके उपर बनी रहेगी जिसकी वज़े से धनलाब की प्राप्ती होगी साथी साथ मेश राशी वालों जो लोग व्यापार करते हैं उनको व्यापार में दिन दुगनी रात चोगनी तरक्की देखने को मिलेगी व्यवसाय में विदी होगी, साती सात आपको हर पद्व में तरकी मिलने की संभावना है पदोनती प्राप्त होगी, बेधन विदी से जुड़ी खुशकबरी आपको प्राप्त हो सकती है विदेश में नोकरी करना चाहते हैं उन लोगों को विदेश में नोकरी करनी की प्राप्ति की संभावना बनी हुई है कोई शुब समाचार मिल सकता है जिससे की इन राशीवालों को अपनी खुशी का ठीकाना नहीं रहेगा साथी साथ मेश राशी वालों की आय में बृदी होगी क्योंकि धन योग धन प्राप्ति के योग भरपूर से आप भरपूर लाब उठाएंगे साथी साथ संतान प्राप्ति का सुखा आपको प्राप्त हो सकता है दोस्तों अगली राशी है तुला राशी तुला राशी वालों को बता दे धन की देवी मालक्षमी आपके उपर बहुत महरबान होने वाली है ये दिन आपके लिए सबसे अच्छा दिन साबित होगा आपके मान सम्मान और प्रतिष्टा में व्रिधी होगी समाच में आपकी प्रशनसा की जाएगी साथी साथ इस अवसर पर आपके समस्त कार्य पूर्ण होंगे बड़े बड़े कार्य आपके पूर्ण होंगे आएके संसादनों में व्रिधी होगी धनलाब आपको होगा अकस्मिक धनलाब के योग है बड़ी बड़ी खुशकबरी आपको प्राप् होगी आपको बता दे तुलाराशी वालों अचानक से धनलाब प्राप्ती भी आपके लिए अनेक योग बन रहे हैं इसलिए आप तयार रहें मतलब बहुत बड़ी खुशकबरी आपको प्राप्त होगी आपको साथी साथ बता दे यदि आप व्यापार करते हैं तो व्यापा प्रसन रहेगा, बहुती अच्छा समय आप महसूस करेंगे, संतान को लेकर इस समय आपके लिए बहुत अच्छा साबित होगा, बड़ी खुशकबरी आपको प्राप्त हो सकती है, और आपको बता दे अब वाहन और मकान खरीच सकते हैं, दोस्तों अब चौती राशी, आपको बता दे इस दिन यानी वसंत पंचमी के दिन बहुती शुब संदेश मिलने के योग हैं, आपके द्वारा की गई महनत का आपको अविश्य ही फल प्राप्त होगा, आर्थिक स्थिती पहले से बहतर होगी, रुकेवे कार्य आपके जादा तर सफलता पूर्वक बने दोस्तों के साथ मेल जोल बड़ेगा, साथी साथ परिवार में आपका खुश्टुमा माहोल रहेगा और आपके जीवन साथी का भी आपको भरपूर सयोग प्राप्त होगा, आपकी मदुरवानी की वज़े से सभी कार्य सफलता पूर्वक पूरुन होंगे, पसंद पंचम के दिन धन की देवी मालक्ष्मी के आशिर्वात से आपके लिए बहुती अच्छा दिन साथित होगा, आपको बताती आपको कहीं आपका अगर धन फसा हुआ है, तो वो धन भी आपको वापस मिल सकता है, रुके उवे कार्य पूरे होंगे, ये दिन आपके लिए बहुती अच्छा साबित होगा, बसंद पंश्मी के दिन मालक्ष्मी महरबान रहेंगी, धन की देवी मालक्ष्मी बसंद पंश्मी के दिन बहुती महरबान रहने वाली है, अब दोस्तों अगली राशी है कन्या राशी, कन्या राशी वालों की किस्मत के सितारे अब बुलंद होने व भायों का सयोग मिलेगा लेकिन परिश्रम की अधिकता रहेगी घर परिवार में मांगलिक कार्य होंगे वस्त्र आदे उपहार भी मिल सकते हैं नौकरी में परिवर्तन के साथ दूसरे स्थान पर भी जाना पड़ सकता है आयात निर्यात जिसे शेत्रों से लाब के अवसर प्राप्त होंगे मात्र सुख वाहन सुख दोनों में वृधि हो सकती है नौकरी में वरिष्टों का सयोग मिलेगा अगर धन का निवेश करने के ब सकते हैं अच्छा खासा लाब होगा इस महीने आप कहीं महत्वपूर्ण निर्ने लेंगे ग्रह लाब होगा विवा इच्छुक जातकों के विवा के योग बनेंगे घर परिवार में मंगल में बातावरन रहेगा दामपत्य जीवन सुख में रहेगा संतान सुख मिलेगा आदर सतकार में खर्च होगा लेकिन उतनी खुशियां भी मिलेंगी दोस्तों अगली खुश्किस्मत राशी है मकर राशी मकर राशी वालों अब आपको चारों उंगलियां आपकी चारों उंगलियां घी में होंगी अपार धनलाब के योग बन रहे हैं अर्तक जो आपके जीवन की गाड़ी रुक रुक कर चल रही थी, उसमें सुधार होगा, कार्यों में सफलता मिलने लगेगी, लेकिन कार्यों को प्राथमिकता देकर उन्हें संपन करने पर जोड दे, शनी महाराज और हनुमान जी की भक्ती में लीन रहें, चारिरिक रूप से आप एकदम स्व रहेंगे और नई उर्जा का निर्मान होगा, विदेश यात्रा के योग हैं, कीमती सामान की देखबाल करें, उसमें नुकसान होने की संभावना है, मित्र समन्द्यों का सयोग मिलेगा, घर में किसी मांगलिक कारे में भाग दोड होगी, इस महीने मकराशी के जातिकों को पीड़ा से राहत मिलेगी, कार्यों में आ रही विग्न बादाएं दूर हो जाएंगी, कारिश्थल में समाज में मान सम्मान बढ़ेगा, सामाजिक राजनेतिक शेत्र से जुड़ाव रहेगा, जिसे अच्छे लाब मिल सकते हैं, अधूरे कार्यों को पूरा करने का प्रय प्लेश होने का सामना आपको करना पड़ सकता है, लेकिन धीरज से काम ले, दोस्तों कुल मिलाकर इंचे राशी वाले जातकों पर मालक्ष्मी कृपा बरसाने वाली है, ये जातक अपार धन समपती के मालक बनने वाले हैं, आज के लिए बस इतना ही, दोस्तों अगर आपक ये वीडियो पसंद आया है, तो वीडियो को लाइक करेगा, दोस्तों को शेर करेगा, और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को जरूर दबाईएगा, साथी साथ कमेंट बॉक्स में जैमालक्ष्मी जरूर लिखे, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के अगर दोस्ते हैं तोस करेंड बॉक्स कर दोस्ते हैं बॉक्स कर मbert दूर नाट आगेए।